Hello everyone, good evening to all of you. तो आज के वीडियो में 19 June 2019 के सभी important current affair हम लोग cover करेंगे. अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो description box में मैंने link दिया हुआ है. आप आप से सभी PDF डाउनलोड कर सकते हैं. और साथ ही अगर आपको free of cost GS के courses complete करने हैं, जैसे कि history, quality, geography, science and economics तो आप मुझे on academy पर follow कर सकते हैं. और एक news यह आप सभी के लिए July 1st week से मैं 2019 SSE aspirants के लिए full GS का course run करा रहा हूँ on academy पर. अगर आपको join करना है तो आप on academy पर subscription ले सकते हैं मेरे referral code यूज करके. referral code मैं आपको वीडियो के end में अपना बता दूँगा तो उसकी मदद से आपको 10% का discount यहाँ पर मिझ जाएगा. चलिए वीडियो के start करते हैं और पहला question है, recently who has set the record of 17 sixes in a cricket inning? अभी हाली में ये कौन हैं जिनोंने 17 छक्के लगा कर एक inning में ये record दर्ज कर दिया है? इससे फेले ये record था 16 छक्के का, 16 छक्के का record तीन लोग बना चुके थे, एक तो Kris Sharma के नाम ये record था, जूसरा Éभी डिविलियर्स के नाम ये record था और तीसरा Chris Gil के नाम ये record था, तो 16 छक्के का ये record टूड चुका है, Iyan Morgan ने ये record तोड़ा है. और एक चीज़ और पूछ सकता है आपसे कि इयान मॉर्गन ने ये किस टीम के खिलाफ 17 चक्या लगाए है तो अभी ICC World Cup में अफगानिस्तान के खिलाफ इन्होंने ये 17 चक्या लगाए हुए है The next question is, after golden coin, which company has launched another cryptocurrency जिसका नाम है Libra ये Libra नाम की cryptocurrency, पहले launch करी golden coin और इसके बाद golden coin के बाद ये दूसरी cryptocurrency अपनी launch करी है Libra कौन सी company में, तो ये launch करी है Facebook ने, कुछ टाइम पहले मैंने आपको current affairs में ही बताया था कि Facebook ने अपनी एक cryptocurrency launch करी है जिसका नाम है golden coin, अब हाल ही मैंनोंने Libra launch कर दिया है इसमें इसका साथ दिया है Libra Association और Facebook का headquarter क्या है California और इसके founder आपको बताई है Mark Zuckerberg है अब ये जो Libra है, Libra की मदद से क्या किया जा सकता है, देखो ये cryptocurrency है, इसकी मदद से आप online services की purchasing कर सकते हो आप lane देन कर सकते हो online इसका, ओके इसका काम ये था कि चुनाओं में जो पैसा यूज होता है काला धन, उसके ऊपर rule बनाना और उसके ऊपर नय देना, उसको review करना इनका काम ता है इस SIT का तो इस SIT के ये vice chairman है, कौन अरजित पसायत, तो अभी हाली में ये news इस लिए हैं, क्योंकि इन्होंने अपनी report पेश कर दिये और इस report में इन्होंने बखुवी लिखा हुआ है कि ये जो अभी 2019 के लोग सबा election हुए हैं, इसमें election commission of India ने कितने रुपए दर्ज किये हैं, कितने रुपए जब्त कर लिए हैं, तो ध्यान रहे, 3800 करोन रुपए जब्त किये हैं election commission of India ने अभी 2019 के लोग सबा elections में, तो य which is what is the theme of this year, अभी हाली में हम लोग 20 वर्सकाट मना रहे हैं कार्गिल वार विक्टरी की, तो इस बार की theme क्या है, तो ध्यान रहे, इस बार की हमारी theme है, remember, rejoice and renew, ठीक है, और अगले महने हम लोग कार्गिल विजय दिवस मनाएंगे किस दिन, कार्गिल विजय दिवस हम 26 जुलाई को officially declare कर दिया गया था, कि भारत ये युद्ध जीच चुका है, और ध्यान रहे, इसमें दो लोगों ने परमवीड चक्रे जीता था, ये परमवीड चक्रे किनको किनको मिला था, एक तो कैप्टेन मनोज पांडे को मिला था, और दूसरा कैप्टेन विक्रम बत् हाइस्ट सिविलियन ओनर, जिसका नाम है मानस ओडर ऑफ फस्ट डिगरी, इससे किसको सम्मानित किया है, तो ये ध्यान रहे, ये चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनिपिंग को इससे सम्मानित किया है, ओके, इंपोर्टन कोशन है, जैसे पीम नरेंद मोधी को अभी तक आ आदी मीर पुतिन रश्या के प्रेसिडेंट है, और नरेंद मोधी आपको पता ही है, ये प्राइम मिनिस्टर हैं भारत के, ओके, और अभी किर्गिस्तान में 19th edition हुआ था, SCO का, ध्यान लखेगा, edition बहुत इंपोर्टेंट है, यहां पर ध्यान लखेगा, किर्गिस्तान क Capital, बिश्केक में यह हुआ था, और इसको completely address किस ने किया था, नरेंद मोधी ने इसको address किया था, इस बार completely, the next question is, recently, पजाविला रामेसन has been passed away, he was a poet of which state, अभी हाली में, पजाविला रामेसन का निधन हो गया, ये एक कभी थे, जो कि कौन से state से बिलॉं करते थे, तो ध्या जून को अभी हाली में इनका निधन हो गया, भारत ने अपना एक कभी हो दिया, the next question is, which state government has launched 118 websites to take approval for building plan, ये कौन सी राज्य सरकार है, जिसने एक साथ 118 websites launch करी है, जिनसे अगर आपको building plan चाहिए, तो उसका approval आप इन websites के थ्रू ही ले सकते हो, अब इसके लिए आपको सरका website में ही update कर दिया जाएगा, अगर आप building बनाना चाहते हैं तो, तो ये राज्य सरकार है करनाटका, अब करनाटका में सरकार किसकी है, करनाटका के CM है, HD कुमार स्वामी, क्या नाम है, HD कुमार स्वामी, ओके, तो HD कुमार स्वामी की सरकार ने 118 website launch करी है, ये बहुत ही अच online website के थू, approval मिल जाए करेगा, कोई भी यहाँ पर mediator देखने को नहीं मिलेगा, तो इस वज़े से corruption से भी यहाँ पर चुटकारा मिलेगा, so that great move has been taken by करनाटका गुवर्मेंट, HD कुमार स्वामी, और पंजाब किसी हैं, आपको पता ही है कौन है, कैप्टन अमरिंदर सिंग, गुजरात में सरकार है, विजय रूपानी की, और महरास्टा में सरकार है, देवेंद फरनपीस, the next question is, recently Reserve Bank of India has imposed a rupee 1 crore penalty on which commercial bank, again important question, अभी हाली में किस commercial bank के ओपर 1 crore रुपे की penalty, Reserve Bank of India ने लगाई है, तो RBI ने 1 crore की penalty लगाई है, SDFC bank के ओपर, यह जो penalty लगाई है, यह धार 47A के तहट लगाई है, और 46, 4 के तहट लगाई हुगी है, ठीक है, section 47A और section 46, 4 के तहट यह लगाई हुगी है, इसका मतलब यह होता है, कि RBI से धोका धड़ी करना, और दूसरी चीज, RBI के norms and conditions को follow ना करना, उनका violation करना, तो HDFC को इसकी वज़े से एक करोण डूपय का भुक्तान करना पड़ेगा, HDFC का headquarter के है, इसका headquarter है मुंबई, और इसके CEO कौन है, इसके CEO है, आदित पुरी, क्या नाम है, आदित पुरी, SBI का headquarter, मुंबई, और SBI के chair person कौन है, रजनीश कुमार, अब बात आ जाती, access bank की, तो access bank के headquarter मुंबई है, और access bank के CEO कौन है, ये है, अमिताब चौधरी, क्या नाम है, अमिताब चौधरी, bank of बडोधा का ध्यान रखिये headquarter का है, बडोधरा, और bank of बडोधा के chairman, अभी हाली में appoint किये गयते, इनका नाम है, हस्मुक अधिया, ओके, तो ये सारी चीज़े मैं ने बता दी है, ध्यान नकिये इन सबी को, the next question is, which countries researchers have launched cooling vest for athletes, अभी हाली में कौन सा country है, जिसके researchers ने, एक cooling vest launch करी है, athletes के लिए, ये है, जापान, जापान के researchers ने, एक cooling vest, मतब कि ए cooling jacket launch करी है, इसमें ice pieces लगे रहेंगे, इस west में, ठीक है, इसमें बर्फ के pieces इस तरीके से fix हो होंगे, जैसे ये jacket है, jacket में zip लगी हुई है, इधर भी ice के pieces होंगे, इधर भी ice के pieces लगे होंगे, ठीक है, और यहाँ पर neck के पास भी इसमें ice pieces लगे होंगे, जिससे की, जो खिलाडी जिस टाइम पर खेलते हैं, उनकी body का temperature control रहे, okay, heart beat बहुत जादा तेज ना हो, तो उनक एक तरीके से गर्मी से बचाने के लिए, ये cooling waste launch करी है, जापान ने, the next question is, recently bird's largest aerospace show has been successfully started in which country, important question है, ध्यान रखियेगा, दुनिया का सबसे बड़ा aerospace show, अभी हाली में कौन से देश में start किया गया, ये start हुआ फ्रांस में, और ध्यान रहे, भारत में भी aerospace हुआ था हमारा कहा पर, बंगलोर में, और कब हुआ था, 20 से 24 फरवरी को हुआ था, ओके, तो ये कहां पर start हुआ, ये हुआ फ्रांस में, फ्रांस का अइरो स्पेस, और इसको inaugurate किस ने किया, इसको inaugurate किया, फ्रांस के प्रेसिडेंट, Emmanuel Macron ने, क्या नाम है, Emmanuel Macron, और चाइना के प्रेसिडेंट क अब भी कोशन आपको clear हो गए होंगे, फर्दर कोई भी डाउट है, तो आप मुसे comment box में बूल सकते हैं, और जादा से जादा वीडियो को please like करें, share करें, and जो लोग on academy पर, जो मैं July में full course GS का start कर रहा हूँ, अगर आप उसको join करना चाते हैं, 2019 exams के लिए, तो आप on academy पर मे अगरा referral code यूज कर सकते हैं, varun.hc90s-8150, इसका यूज करके आपको 10% का discount मिल जाएगा on academy पर, thank you so much, have a nice day and see you tomorrow.